जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्प स्टेडी क्लासे स्वे सुमिज जैन यूटूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल तीनों ही कालों की टॉफ सिक्ष्टी रचनाय यानि की 20 टॉफ रचनाय आदिक करें और वीडियो को सेर भी कर सकते हैं और जो भी साती अभी तक वाट्सप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो 9098609291 यह वाट्सप नमबर है और दोस्तों जो भी साती जॉइन मेंबर बनना चाहते हैं चैनल के वो जॉइन मेंबर भी बन सकते हैं दोस्तों आपको 209 रोपे पे करना है और एक गोल्ड पलान जो की 169 रूपे और एक दोस्तों डायमंड प्लान जोकी आपको 299 रोपे पे करके आप जुम्बा बन सकते हैं तो सभी लोग वीडियो को लाइक जरू करें इस्टार्ट करते दोस्तों एक चीज बताना परमाल मतलब क्या होता है पर मतलब दूसरों का माल मतलब सामगरी या कुछ भी तो परमाल और दूसरों का अगर माल चुराना है तो क्या करना पड़ेगा जगना पड़ेगा इस चोर लोग क्या करते हैं दूसरों का माल चुराते हैं तो वो रात मे जगते हैं जग से बनेगा आपका जगनिक और क्या चुडाते हैं परमाल दूसरों का माल चुडाते हैं चोर रात में जग कर तो जगनिक ठीक है परमाल चुडाना है तो जगना पड़ेगा तो जगनिक परमाल रासो जिसे की आला खंड कहा जाता है और ये दोस्तों इसके जो दो रचेता हैं। वो कई हैं जगनेक हैं। ठिक है सभी लोगों को वैसे पता होगा। अगला वह बीचल देव रासों की रचनाकार कोँ है। पूछी जाती है जब भी आदिकाल की बात आती है तो दो रचना कार कौन है वो है नर्पती नाल नर्पती दोस्तों कितने होते हैं हैना बीस नहीं होते बोले बीस पती नहीं होते एक पती होता है हैना बीस पती नहीं होते बीस क्या नहीं होते पती नहीं होते तो नर्पती बीस नर्पती नहीं होते एक होता है ठीक है तो बीसल देवरासों के रचना कार कौन होंगे नर्पती नाल ठीक है और अजमेर के सासक से सम्दित थे दोस्तों है na दोस्तों आपको पता है कि कीरती उसी की फैलेगी जिसमें जिसमें बिद्या है उसकी के कीरती जगह जगह फैलेगी जिसमें बिद्या बिध्या है तो बिध्या पती है ना तो किर्ति लता बिध्या पती ठीक है बिध्या है तो किर्ति फैलेगी तो किर्ति लता बिध्या पती और दोस्तों आपको पता होगा कि बिध्या पती जी कितनी रचनाय थी एक तो थी इनकी किर्ति लता ठीक है किर्ति लता और एक थी इन की पदा वली ठीक है तो यह इनकी रचनाएं थी तीन तो पद लता पता का पद लता पता का ऐसे याद रखेंगे पद लता पता का तो यह तीन रचनाएं आपको याद रखना है और जिसमें जिसमें बिद्या है उसकी कीरती पहलेगी इस परकार से याद भी करेंगे ठीक है वर्न रतना करके रचनाकार कौन है? दोस्तों आपको पता है, आप वर्न लिखते हो, वर्न, है ना, जैसे आ अनार का, आ आम का, ये क्या कहलाती है, वर्न, तो वर्न, आप अंधेरे में पढ़ोगे की जोती में पढ़ोगे? वर्न अंधेरे में नहीं पढ़ोगे? वर्न लगी है, वो कमेंट में बताना है, वीडियो के लास्ट में एक चेलेंज प्रस्न दिया जाएगा, तो उसका उतर भी आपको बताना, ठीक है? राउल बेल, बेल समझते हैं आप दोस्तों, बेल बजा दी, बुले यार बेल बजा दी बड़ा रोडा है, कभी-कभी आप जब सोते ही हो, और कोई बेल बजा दे, तो सोने में रोडा बन जाती है कौन? सोने में रोडा बन जाती है बेल, सोने में रोडा बन जाती है बेल, तो राउल बेल और बेल बन जाती है क्या? रोडा, तो राउल बेल की रचनाकार कौन होंगे? रोडा कभी, रोडा कभी, यानि कि या नम्मर आपका बेल को सही हो जागा, ठीक है? आपने कभी-कभी दोहा की रिचनाकार कौन है दोस्तों आपको पता है कि धोला से बनेगा धोल और धोल बही बजा सकता है जो धोल बजाने में कोसल है धोल बजाने में जो कोसल है बही धोल बजाएगा तो धोला मारूरा दोहा की रिचनाकार कौन होंगे कोसल लाव है ना इड़े को धोल बजा नम्बर है वो आपका बिलकुल सही आंसर होंगा अंगला है दोस्तू विज़य पाल रासोकी रषजनकार कौन है चार विकलप है और आप safety film king Calam को हाट में ये विजय प्राप्त करने के लिए रैचना कही बार पूछी में कहीं या प्रथ्वी राजरासो के रैचनका स्धीन अगल आपको पता है यह प्रथवी है और यह मात्रोपगा कौन है चंद्रमा तो यहां पर प्रत्वी आया है तो इसका उपगरह भी कहां पर आएगा यहां उपगरह आ जाएगा तो प्रत्वी का उपगरह चंद्मा तो चंद बरदाई प्रत्वी का उपगरह चंद्रमा तो चंद बरदाई यह नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला है दोस्तो जवाहरे खुसरवी की रचनाकार कौन है जवाहरे खुसरवी और आपको पता है कि जवाहर हीरा मौती जवाहर एक किसके पास होंगे गरीब के पास कि अमीर के पास ये देखो ये जवाहर है हीरा मौती जवाहर और ये जवाहर जो होंगे वो किसके पास होंगे अमीर व्यक्ति के पास होंगे कि गरीब व्यक्ति के तो आपने विल्कों सही आंज पहचाना है कि सर अमीर के पास होंगे तो जबाहर एक खुसरवी की जो रचना होगी वो किसकी होगी अमीर खुसरो और खुसरवी से तो खुसरो है तो खुसरवी ठीक है अगला कोश्चन आपको बताना दोस्तो जै मैंक जस चंदरीका के रचनाकार कौन है तो चार बिकल्प है और आपको पता है दोस् एक पतनी अपने पती के लिए करवा चोथ का ब्रत रखती है एक पतनी अपने पती के लिए करवा चोथ की ब्रत रखती हो जब चली मेंसे बह चांद को देखती है तो चांद कैसा नजराता है मधुर कैसा नजराता है मधुर तो मधुकर है ना मैंक मतलब भी चंद्रमा होता ह और चंद्रमा की चंद्रीका को जब पतनी देखती है तो जो चंद्रीका है वो कैसी नजराती है मधृर तो मधुकर है ना यानि कि जो सानंमर है वो आपका बीलकुस्य हो हो जाएगा सानंमर ठीकए अंगला है खुमान रासो की रचनाकार कौन है दोस्तों आपको पता है खुमान मतलब होता है दीर गायू खुमान मतलब क्या होता है दीर गायू लंबी आयू ठीक है लेकिन खुमान रासो खुमान एक पदबी भी थी सेवाजी की है ना इन्हें खुमान की पदबी दी गई थ कभी कभी कोई दल का पती बिजय प्राप्त करता है तो उसे गुमान हो जाता है गुमान तो गुमान से खुमान गुमान से खुमान है ना दल का पती अगर बिजय हो जाता है तो उसे गुमान हो जाता है तो खुमान तो खुमान रासों की रचनकार दल पती बिजय ठीक है इस से आपको याद रखना है, दोहा कोस की रचनकार कोन है दोस्तों, आपको पता भी तो है, आप बोलोगे सर, दोहा सुनाओ, सर, दोहा सुनाओ, तो सर से सरहपा और दोहा सुनाओ से सो दोहा कोस है ना ट्रेक अगर मैं इधर लिख दूँ कि ट्रेक सर दोहा सुनाओ सर से सरहपा दोहा से दोहा कोस तो दोहा कोस की रचनाकार सरहपा ठीक है अंगला है स्रापकाचार की रचनाकार कौन है हिंदी की प्रिथम रचना मानी जाती है दोस्तों और ये जो स्राबकाचार है आपको पता है कि जैन्धर में बैक्ती जब भगवान के पास जाता है तो स्राबक बन के जाता है भगवान के पास है ना है ना और भगवान को क्या बोलता है देव तो स्राबक जाता है किसके पास देव के पास स्राबक बन कर जाता है बैक्ती के पास। टू स्राबक बनके जाना हैं देव के पास। स्रापक चार के रचनकार देशन 933 की और पृथम रचना हें हिंदी की अंगला है वृध्धी रास के रचनकार कौन है वृध्धी रास दोस्तों आपको पता है कि हम बोलते हैं कि वो बुद्धी साली लोग हैं, बुद्धी साली लोग हैं, तो यहाँ पर बोई तो पूची गया है, कि बुद्धी साली तो बुद्धी साली बद्रसूरी, बुद्धी रास साली बद्रसूरी, और किसी कि साली भी बहुत बुद्धी मान बहुती है, बोलते हैं, जिस जिस इसकी साधी हो गई, वो ले मेरी साली बहुत बुद्धी मान है, है ना, तो बुद्धी से बुद्धी और बुद्धी साली, ऐसे याद रखना बुद्धी साली, वो बुद्धी साली लोग हैं, तो बुद्धी साली से बुद्धी रास, साली से साली वद्र सूरी, है ना, तो ग रेबन्त गरी पर बिजय प्राप्त करनी थी during the lag आते हैं?.. बढ़ी सेनसूरुि ना है ना यहां कि आपको जो बिकल्प 2012 सी हैं वो सभी हो जाएगा अगला है चंदन वाला रास की रचना कार कौन है दोस्तों चंदन वाला हम जब मंदिर जाते हैं तो चन्दन की आस लगा के जाते हैं। चन्दन की आस लगा के बैठे थे तो इनको चन्दन लग गया। तो याद रख लेना। चन्दन की आस तो आसगू। चंदन की आस तो आसगू ठीक है चंदन बाला रास किस की होगी आस से आसगू है ना चंदन की आस इतना याद करना चंदन की आस तो आसगू कभी की है कुमार पाल पिर्ती बोत के रचनाकार कौन है कुमार पाल पिर्ती बोत दोस्तों आपको पता होगा आज कल कि जो कुमार ह बहुत पी रहे हैं सौम है ना कुमार लोग सौम रस पी रहे हैं तो सौम प्रभ सूरी सौम प्रभ सूरी इस प्रकार से याद करेंगे कुमार लोग सौम पी रहे हैं तो सौम प्रभ सूरी है ना डी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा कुमार पाल पिर्ति बोद क्रचना कार कौन है कच्छुली रास आपको बता है दोस्तों आपसे मैं पूछू कच्छुली कच्छुली बजार गएते कच्छुली बोले हाँ मैंने तिलक लगाकर प्रग्यां ली है ना इस परकार से मैंने प्रग्यां ली तिलक लगाकर तो प्रग्यां तिलक लगाकर तो प्रग्य तिलक प्रग्या तिलक लगा कर क्या ले रहा है प्रग्या ले रहे हैं प्रग्या यानि की प्रतिग्या है ना बोई ले रहे हैं कच्छू ली प्रतिग्या ली तिलक लगा कर ठीक है इस प्रकार से जैचंद प्रकास की रचनाकार कौन है दोस्तों चार बिकल्ब हैं और आपक चंद्रमा का प्रकास कहा करना है केदार नात में केदार भठ के रचना है जय चंद प्रकास, जय मैंक जस्त चंदरी का ये मदुकर की है, है ना, और जय चंद प्रकास ये केदारवट की है, ठीके, अंगला है दोस्तों हमीर रासों की रचनाकार कौन है, दलपती बेजय, सारंग धर, केदारवट या फिर स्वाम प्रफ सूरी, तो हमीर रासों कई बा सबसे पहले आप से प्रस्थन पूचा जाएगा और टरिक आप्को बतानी होगी, फिर टरिक मैं आपको बताओंगर सबसे पहले आपको बताना भरत मिलाप, सत्यबती कथा, और अंगध पैज की रचनकार कोन हैं इस चार बेकलब हैं दोस्तो चारों मैंसे आपको बताना है दो सेकंड आपको दिये जाते हैं और आपका बिल्कुँ सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा इस्वर दास इस्वर दास दोस्तो हमारे इस्वर कौन है वोले हमारे इस्वर तो कौन है स्री राम है स्री राम है त तो स्री राम से किसका मिलाप हुआ था भरत मिलाप भरत का मिलाप हुआ इस्वर से तो भरत मिलाप इस्वरदास की हैना इस्वर की कथा सत्त होती है तो इस्वरदास हैना इस्वर की किरपा से अंगद ने पैर जमाया था आपको पता होगा लंका में हैना अंगद ने कहा कि य इस्वर की किरपा से स्री राम की किरपा से तो भरत मिलाप भरत का मिलाप हुआ इस्वर यानिकी स्री राम से सत्वती कथा इस्वर की कथा सत्व होती है और अंगद ने पैर जमाया इस्वर की किरपा से तो अंगद पैज भी किसकी होगी इस्वर दास की ठीक है ऐसे याद चित्र में भी आप देख लेंगे और आपको पता है दोस्तों ये आपको बन देख रहा है ये आपको पूरा बन देख रहा है और बन में मिरगा को मार रहे हैं है ना स्री राम मिरगा के पीछे दोड़ रहे हैं बन में तो मिरगा के पीछे दोड़ रहे हैं कहां पर बन में त तो कुटुबन, कुटुवन, ठीक है, है ना, बन में मिरगा के पीछे दोड़ा है, तो मिरगाबती की रचनाकार कौन होगे, कुटुबन, यानि कि D नमर आपका बिल्कुछ सही होगा, और दोस्तों आपको पता है, कि इस रचना को मिरगाबती को, जो है, आचार रामचन सु तो ये चीज भी आपको याद रखनी है, अगला देखो, अबद बिलास की रचनाकार कौन है, अबद बिलास, दोस्तों आपने, मैंने आपको कई बार बताया है, कि अबद का लाल, अबद का लाल, है ना, अब वो गाना पढ़ती ना, कि बना की अबद पूरी ससुराल बरा क्याते को को जय है, तो अबद का लाल इतना वस याद रखना, अबद का लाल तो लाल डास, अबद बिलास की रचनाकार कौन होंगे, लाल डास, याभी आपका D नमबर बिल्को सही हो जाएगा, अगला देखो, रामाएड महानाटक की रचना कार कौन है, दोस्तों आपको पता है आप रामायड पढ़ते हो और आपको पता है कि रामायड हमारी क्या है प्राण है रामायड हमारी प्राण है तो रामायड महानाटक के रेचेता कौन होंगे एक कॉस्चिन पूछा गया है कई बार रामायड हमारी प्राण है तो प्राण चंद चोहान है ना प्राण च ट्रिक भी आपके सामने हैं उत्तर भी चैन आपको करना है तो मैं अगर आपको पड़ाई करभा रहा हूं तौ आपका ध्यान अग्र नहीं जाना चाहिए तो ध्यान मंजरी और कहानी जाने चाहिए अग्र तो इसकी रचनाकार कौन होंगे अग्रदास ठीक है ध्यान मंजरी के रचनाकार अग्रदास ध्यान अग्र कहीं नहीं जाना चाहिए है ना तो अग्रदास एनि कि जो B नमबर है वो आपका बिल्कु सही हो जाएगा हनुमान नाटक के रचनाकार कौन है दोस्तो आपको बताना है इसके पहले मैंने लगभग 30 से 35 वीडियो दोस्तों टिर्की वीडियो डाल दिये हैं वो जरूर देखेंगे सब कुछ याद करवा दिया हिंदी साहित में और हनुमान नाटक और दोस्तों आप हनुमान के बात करोगे है ना तो हनुमान ने दिखा दिया कि मेरे हिरदय में राम है ऐसे सीना पाड़के च कौन है हनुमान के हनुमान के हिर्दय में कौन है राम तो हिर्दय राम बोले देख लो हिर्दय राम है है ना तो हनुमान नाटक की रिचनाकार हिर्दय राम हनुमान के हिर्दय में राम ब्राजमान है तो हनुमान नाटक हिर्दय राम ठीक है इस प्रकार से हनसा वली की रिच साइट में जाके हस लो अगर हस ना ही है तो है ना तो इनसे बोल दो साइट में जाके हस लें तो हस लें तो हनसा वली और साइट में तो इसाइट असाइट साइट है ना साइट से साइट तो हसें साइट में जाके तो असाइट ठीक है हनसा वली यह साइट की रचना है साइट में जाकर हसो, तो हसो साइट में, तो हंसावली साइट, असाइट की, ठीक है अंगला है, रूप मंजरी के रचनाकार कौन है दोस्तों, चार बिकल्प हैं और मैंने कई बार आपको याद करवाया है यहाँ पर देखो रूप मंजरी के जो रचनाकार हैं वो कौन है, नंद दास नंद दास हैं, अब नंद दोस्तों आपको पता है, यह देखो इस सास, बहू और नंद है ना और आप जल्दी बताओ रूप किसका अच्छा लग रहा है रूप किसका अच्छा लग रहा है किसका, नंद का बोले नंद का रूप बहुत अच्छा है नंद का रूप जिसे ननद बोलते हैं या नंद तो नंद का रूप अच्छा है तो नंद का रूप अच्छा है इसलिए नंददास की रचना कौन सी हो जाएगी रूप मंजरी अब आप से कभी पूछा जाएगा रूप मंजरी, बोले रूप तो नंद का अच्छा है सर, तो नंद दास, है ना, याद रख लेना, कशन भक्ती साका के एक अभी थे, और इनके गुरू का नाम था बिठ्थलनात, ठीके, तो नंद दास, बी नम्मर आपका बिलकुस सही हो जाएगा, और दोस्तो आपको बतान भी है, लाश्ट में की सबसे अच्छी टरेक कौन सी लगी है, ज्यान दीप की रचनाकार कौन है, चार बेकल्प हैं, दोस्तों, दो सेकन में आपको उत्तर बताना है और आपको पता है, कि ज्यान नया नभी नभी ज्यान सीखना चाहिए, पुराना नहीं, नभी नभी ज्य है कौनसी ज्यानदीप यानि कि जो आ नंबर है वो विलकुर सही हो जाएगा अंगला है भक्तमाल के रचनाकार को है दोस्तों भक्तमाल आपको पता है कि अगर भक्तों को नभ में जाने मिले नभ में भी चले जाएगे बोली इस्वर नभ में है अब आप यहां से चले जाओ तो भक्त, भक्ती के लिए नभ में चले जाएंगे, भक्त, भक्ती के लिए नभ में चले जाएंगे, तो भक्त माल की रचनाकार कौन होगे, भक्त, भक्ती के लिए कहां जा रहा है, नभ में, तो नाभादास, है ना, नभ में तो नाभादास, भक्त माल की रचनाकार इस प्रकार से देखो यहाँ पर भक्त और भगौन अगर भगौन की भक्ति के लिए नभमे जाना पड़े तो नभमे भी चले जाएंगे भक्त्माल नभादास इस प्रकार से कई बार पूची गई है अंगला है आपको वरवे रामायण की रचनाकार कौन है? दोस्तों आपको समझो अबी भासा की ठीक है और मां की भरज भासा की है ना इनकी जो बारा प्रमानक रचनाएं मांनी गई है उन मै northeast ठीक है तो बरभया मैं बरबया मन दोस्तो किसकी हैं तुलसी दास की अब इसको कैसे याद रखोगे अब ये तुलसी दास की रचना है और इन्होंने रामचरित मानस की रचना की है तो इन्होंने बार-बार रामायण पड़ी होगी की नहीं तो आपको बताना है कि ये देखो नूर जहाँ है ना नूर जहाँ इतनी सुंदर थी कि इनसे सभी क्या करते थे अनुराग रखते थे प्रेम रखते थे है ना तो कौन नूर जहाँ बहुत सुंदर थी तो इनसे लोग क्या करते थे प्रेम करते थे अनुराग रखते थे तो अनुराग बासुरी की रचनाकार कौन होंगे नूर मुहम्मद बोले अनुराग किसे रखते थे नूर से अनुराग किसे रखते थे नूर से तो अनुराग बासुरी की रचनाकार नूर मुहम्मद ठीक है नूर से अनुराग सभी करते हैं तो इस परकार से याद रख लेन और अनुराग मासरी कई बार पूछी भी गई है छेताई वारता की रिचना कार कौन है दोस्तों चार विकल्पे हैं और एक चीज बताना कि यहां पर आया है ताई और आपको पता है सब के घर में ताई और ताउ होते हैं ताउ जी ताई जी होते ना ताई क्या करती हैं नारायन की बारता सुनाती है ताई नारायन की बारता सुनाती है सुनाती हैं कि नहीं आपके घर में सुनाती होंगी ताई नारायन की बारता सुनाती है तो छेताई बारता की रिचना कार कौन होंगे नारायन की बारता सुनाते हैं तो नारायन दास, यह देखो लच्छमी नारायन, यह लच्छमी नारायन है, और लच्छमी नारायन, नारायन की बारता सुनाते हैं, नारायन की, है ना कौन, ताई, तो छे ताई बारता, नारायन दास, यानि कि आपका जो उत्तर है, वो ए नमबर बिल्को सही हो जाएगा, दोस्तो दान लीला की रचनाकार कौन है? दान लीला और आपको पता है दोस्तो कि जो दान करते हैं और हमेशा दान करते हैं उन्हें दान करने में परमानन दाता है जो दान नहीं करते हैं उन्हें नहीं पता ये चीज लेकिन जो दान करते हैं उन्हें दान करने में परमानन द आता है तो दान लीला की रचनाकार कौन होंगे कौन होंगे दान लीला की रचनाकार होंगे दोस्तों कौन परमानन्द आता है तो परमानन्द आता है तो परमानन्द आता है तो दान से दान लीला और रसकान की भी है और परमानन्द की है ना रसका दान करने में परमानन्द आ और दानलीला की रचनकार राम चंड्रीका को आजायव घर कःनी है, किस ने खथ ने कहा राम चंड्रीका के चंड्रीका से चमक रहे राम के चंड्रीका से चमकillä type तो राम चंदरी का किसकी रचना होगी क्या चमक रहे केस चमक रहे तो केस अधास है ना यहाँ पर देखो राम के केस चंदरी का से चमक रहे तो राम चंदरी का केस अधास ठीक है राम चंदरी का केस अधास अधिकांस लोगों को पता है है ना अंगला है अनेकार्थ मंजरी क रचनाकार कौन है दोस्तों हमने पढ़ा था वहाँ पर नंद नंद के कई अनेकर्थ निकलते हैं जैसे एक नंद बहु की नंद हो गई ठीके दूसरी नंद क्या हो गई नंद बावा हो गई है ना तो अनेकर्थ निकल रहे हैं नंद के क्या निकल रहे हैं अनेकर्थ निकलते हैं नंद के तो अनेकार्त मंजरी किसकी रचना होगी किसकी होगी अनेकार्थ किसके निकल रहे हैं अनेकर्त निकलते हैं नंद के तो नंददास रूप अच्छा सीधे से सर की अनेकर्थ निकलते हैं नंद के एक नंदकार्थ होता है बहु की नंद एक नंदकार्थ होता है नंद बाबा तो यह से अनेकर्थ निकलते हैं नंद के तो अनेकार्थ मंजरी नंद दास ठीक है दोस्तो भक्त नामावली की रचनाकार कौन है भक्त नामावली विजनल भक्त होते हैं इनके नाव ये प्रथवी है और ये उत्री ध्रव, ये दक्ष्रीं ध्रव, तो इनके नाम ध्रवों पर लिखवाना है तो भक्त नामावली किसकी रचना होगी? ध्रवबदास और आपको पता है प्रतिवी के दो ध्रोब हैं उत्री ध्रोब दक्ष्री ध्रोब है ना और इनके नाम कहां लिखवाना है ध्रोबों पर लिखवाना है भक्तों के नाम तो ध्रोबदास की रिचना होगी कौन भक्त नाम अबली ठीक है अंगला है सुदामा चरित की रिचना कार कौन है दोस्तो यह जो सीन है, आपने एबाला वीडियो जरूर देखा होगा, सुधामा जी और कर्ष्न जी का मिलन, और आपको पता है दोस्तों, कि जो सुधामा जी थे, वो क्यासे थे, नरो में उत्तम थे, नरो में उत्तम थे कौन सुधामा जी, तो सुधामा चरित की रेचनाकार कौन नरुथ्तम दास, इनकी मित्रता बहुत अमर थी दोस्तों, आपने देखा होगा, जिसने भी देखा है, वो देखता ही रह जाता है ये सीन और सोधामा चरेत, यानि की सोधामा नरो में उत्तम थे तो नरुथ्तम दास ठीके, ये है सोधामा, और सोधामा केंसे से न रों में उत्तम थे तो नरों उत्तम दास ठीक है उंगला है सीतायन की रचना कार को न बताना है मैंने बहुत सारी रचना इसलिए नहीं रखी तुलशी-दास की सूरदी की आपको पता है और मैंने पहले भी करवा दी आइसी रचनाय रखी है जो परिक्षाओं में भी आती हैं और आपको पता भी ना हो, है ना ऐसी कुछ कठिन सी, बाकि तो आपको तुलशी दास की पता है, सूर्दास की पता है, कबिर दास की बीजग पता है, बो रख सकती थे, लेकिन बो भी हम बता देंगे बाद में, लेकिन अभी बहुत ही महत्पून और थोड़ी सी कठिन वाली सीतायन की रचना कौन है दोस्तों आपको पता है कि सीता किसकी प्रिया थी यह देखो सीता राम की प्रिया थी सीता राम की प्रिया थी तो राम प्रिया सरनदास और राम की सरनदास में रहती थी तो राम प्रिया सरनदास तो राम की प्रिया कौन थी सीता तो सीता यान की रिचनाकार कौन होगे राम प्रिया सरनदास बोले सीता यान अच्छा सीता तो राम की प्रिया थी तो राम प्रिया सरनदास ठीके यानि कि जो आनम्मर है वो आपका बिल्को सही हो जाएगा ठीके अ भटा रखे हैं यूगल भटक रखे हैं वनलब जोड़ा रखा है जिसे हम यूगल बोलते हैं यूगल है ना और बोलते हैं जूगल जोड़ी है यार आपकी तो जूगल यूगल ठीक है तो यूगल यूग है ना यूग कहेंगे इसे यूग तो यूग से यूगल और यूगल काई का यूगल है ये भटा का यूगल है तो स्री भट यूगल से यूगल सतक और यूगल सतक स्री भट है ना भट याद कर लिए ना भटा के भट के भटा के क्या यूगल भटा के यूग तो यूगल सतक स्री भट ठीक है जो आपका question है दोस्तो सब्द रसाइन की रचनाकार कौन है इस सब्द रसाइन है और चार बिकल्ब में दो सेकंड आपको दिये जाते हैं तब तक मैं आपको बता दूँ कि सब्द को रसाइन देव है ना हम बोल देते हैं ना क्या रासन पानी देव यहसे ही सब्द को रासन पानी देव सब्द को क्या दो रासन पानी देव तो देव से देव कभी यानि कि आपका जो सी नंबर है वो विलको सही हो जाएगा सब्द को अब क्यासे याद रखोगे सब्द को रासन पानी देव यानि कि सा नंबर ठीक है अगला है कभी कुल कल्पतरू की रचनाकार कौन है दोस्तो दोस्तो आपको कुछ नया करना होगा रचना है अगर याद करनी है तो बेवहारे की जीवन से जोड़ना होगा ट्रिक बनानी होगी ठीक है रिलेट करना होगा अब आपको बताना कभी कुल कल्पतरू की रचनाकार कौन है अब एक चीज बताना दोस्तों इसको मैंने आपको कई बार याद करवाया है कि कुली की चिंता सभी को रहती है आपको भी रहती है हमें भी अपने कुली की चिंता रहती है आपको भी अपने कुली की चिंता रहती है तो यहाँ पर आया है कुल और कभी कुल कल्प क्योंकि रचनाकार कोन होंगे। कौन होंगे। चिन्ता रहती है तो चिन्ता मणी। यह निणी आपका जो पखल नमबर दी है वह विल्कुल सही हो जाएगा। अगला है दोस्तो ब्रह वारीस की सिःकना कार कौन हैं। चार ब्र Particip और 2 Second आपको दिये जाती है। और आपको पता है कि जब ब्रह होता है किसी ब्यक्ति को तो उसको कुछ समझ में नहीं आता वो कैसा बोधा हो जाता है बिलकुल बोधा हो जाता है अपन वो तियार तुम तो बोधा हो गए हो है ना ब्रह जब होता है ब्यक्ति को तो वो उसको कुछ समझ में नहीं आता और ब बोधा बन जाता है तो ब्रह बारेस की रचना कार कॉन होंगे। कौन होंगे। बोधा कभी होंगे है । यानी साङका नम्मर आपका और यात करने का तरीका है ठीक है तो सा नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा अंगला देखो छंद माला की रचना कार कौन है दोस्तों बहुत ही वड़ीया रचना पूची जाती है यह चंद माला कई बार पूची गई है कि सवदास जी की विज्ञान गीता राम चंदरी का छंद माला यह जंद की माला पहननी है तो केस अउदास चंद माला कहां पहननी है केसों में चंद माला कहां पहननी है केसों में है ना तो केस अउदास इस प्रकार से अंगला है कभित रतनाकर की रचनाकार को है दोस्तों सबसे मोश्ट इंपोर्टेंट रचना है रीती काल की और हमेशा प हमारे देश की सबसे अनमोल जो रतन है, वो हमारी सेना है, तो सेना रतन है, तो कवित रतना कर की रचना कार कौन होंगे, कौन होंगे, रतन है तो सेना पती, सेना पती यानि की बी नम्मर आपका बिल्कु सही हुए, अब आप कभी नहीं भूलना दोस्तों सेना हमारी क्या है अनमोल रतन है तो रतना कर कवित रतना कर सेना पती इस प्रकार से अगला है मादबा नल काम कंदला की रिचना कार को है दोस्तों मादबा नल काम कंदला है ना दोस्तों नल का काम करते करते आलम बिगड़ जाता है क्य जो आनम्मर है वो बिल्कुस सही होगा नल मादवा नल काम कंदला काम करते करते नल का काम करते करते आलम बिगड़ गया तो आलम जी इसके रचनाकार होंगे यानि कि बिकल्प नम्मर आपका आलम के लिए एक आलम के लिए और मादवा नल काम कंदला ये दो रचना है आलम की ह तो आलम आपका बिल्कुस सही हो जाएगा अगला है दोस्तो रतन हजारा की रचनाकार कौन है इस से पहले लगबग 25 वीडियो टिर्की वीडियो मेंने डाले हैं पूरे संप्रदाय पूरी रचनाय बहुत सारी चीज़ें याद करवा दी साहत अकादमी से पुरुष्कुत र साहत में तो प्लेलिस्ट में जाकर की अवस्य देखना है और रतन हजारा की जो रचनाकार है वो कौन है और एक चीज़ बताना दोस्तो हजारों रतन कहां पर हैं प्रतिवी में या आकास में हजारों रतन कहां पर हैं प्रतिवी में या प्रतिवी से हैं है ना हजारों रतन प्रतिवी में हैं कहां पर प्रतिवी में तो प्रतिवी से हैं इसकी रचनाकार होंगे और प्रतिवी से हैं किसका वास्तिविक नाम था रस निधी है ना रस निधी का वास्तिविक नाम था प्रतिवी से हैं है ना तो याद रख लिए ना रतन हजारा रस निधी या फिर प्र पूछा गया आप से हनुमान नाटक आपसे पूछ दिया अब परिक्षों में और सकुंतला नाटक ये तीनों नाटक पूछे जाते हैं दोस्तो estaruna हनुमान नाटक हिर्दयराम है ना और रामायण महानाटक प्राणचंद चोहान और इस सकुंतला नाटक भी आपको याद रखना है और इस सकुंतला नाटक करने से बाज नहीं आती तो बाज नहीं आती तो नेवाज संकुंतला नाटक करने से बाज नहीं आती तो नेवाज औ तो प्राणचंद चोहान है ना और हनुमान नाटक तो हनुमान जो है अपने हिरदय में राम को रखते हैं तो हिरदय राम हनुमान नाटक हिरदय राम राम है तो प्राणचंद चोहान हनुमान हिरदय में राम रखते हैं तो हिरदय राम और सकुंतला नाटक करने से बाज नह ठीक है यह आपको याद रखना है अंगला है दोस्तों प्रवोध पचासा की रचनाकार कौन है चार विकल्पे आपको कमेंट में ज़रूर लिखते जाना है अपने कमेंट है ना और लाश्टमे एक प्रस्ट चेलेंज प्रस्ट आपको दूगा जिसका उतर आपको बताना होत और प्रबोध पचासा कि जो रचनाकार है वो कौन है पदमाकर आपको दोस्तों 50 पदम चलना है 50 कदम या फिर 50 पदम क्या है 50 पदम चलना है तो पदमाकर पचास पदम चलना है तो पदमाकर इनकी रचना ये गंगा लहरी है दोस्तों गंगा लहरी है जगज दुनोध है प् के बताना है दोस्तों अब एक चीज बताना कि अगर दोस्तों आपके उपर किरपा राम की हो जाए किरपा राम की हो जाए तो आपका हेत होगा किया होगा क्या होगा हेत होगा ना किरपा राम की हो जाए तो हेत होगा तो हेत तरंगनी की रचनाकार कौन होंगे हेत तरंगनी क आपने पड़ा होगा माखलाल चतरवेदी का हिम तरंगनी है ना हिम तरंगनी माखलाल चतरवेदी की और हित तरंगनी किरपा राम की क्यूंकि हित किरपा राम की होती है तो हित होता है यानि कि जो आपका ए नम्मर है वो बिलको सही हो जाएगा ठीक है अंगला है अध्यात मे करोगे अध्यात्मे से जुड़ जाओगे अध्यात्मे यानि की भगवान की भक्ती से अगर आप जुड़ जाओगे तो आपको दुख नहीं मिलेगा आपको क्या मिलेगा सुख मिलेगा अगर अध्यात्मे से जुड़ जाओगे और अध्यात्म का प्रकास अगर आपके जीवन में आ जाए तो आपको सुख मिलेगा यानि कि सुख देव मिस्त्र अध्यात्म का प्रकास आपके जीवन में आ जाए तो आपको क्या मिलेगा सुख तो सुख देव मिस्त्र इसके क्या हो जाएंगे रचनाकार हो जाएंगे किसके अध्यात्म प्रकास के ठीके तो सा नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा, अंगला है सिवराज भूशन की रचनाकार कौन है, दोस्तों आपको पता है कि यहां पर भूशन आ गया है, भूशन तो भूशन आ गया है, तो निश्चित यह भूशन की रचना होगी, और इस सिवराज भूशन में 105 अलंग कारो और कुछ विद्वान मनीराम मानते हैं, है ना, तो यह याद रख ले ना, भूसन, यह सिवराज भूसन इनकी रचना है, चातर साल दसक है, सिवराज भूसन है, है ना, और अंगला है, यमुना लहरी की रचनाकार कौन है, चार विकलप आपको दिये जाते हैं, दोस्तों, यम ग्वाल किसे बोलते थे, स्रीकर्ष्ण को, तो ग्वाल कभी, यमुना में कुंद गए थे कौन, ग्वाल, तो ग्वाल कभी की रचना होगी, कौन सी, यमुना लहरी है, चित्र के माद्यम से देखो, दोस्तों, यह स्थेस नांग है, और यमुना में इस स्थेस नांग को पक तो सभा कोई सी हो, सभा आपने देखी होगी दुनिया में बहुत सारी सभाएं होती हैं, लेकिन सभाओं में गरीबों का बोल बाला नहीं होता, किसका होता है, अमीरों का बोल बाला होता है, आपने देखा होगा अमीरों का बोल बाला होता है, तो सभा मंदन की रचनाकार कौ होंगे अमीरों का होता है तो अमीर दास कौन होंगे अमीर दास अब याद रख लेना मैं पूछूँगा सभा मंदन किसका है तो आप बोलोगे सर सभा में गरीबों की पूछ नहीं होती अमीरों का बोल इसके लता की रचनाकार कौन है दोस्तो चार विकलपे इसके लता और आपको पता है कि रीती काल में कौन सा ऐसा कभी है जो इसके की लताएं फैला रहा था कौन फैला रहा था आपको पता है कि इसके की लताएं फैला रहा था तो वो फैला रहा था गहनानंद गहनानंद कभी थे जो इसके की लताएं फैला रहे थे यानि कि जो डी नम्मर है वो बिल्कु सही हो जाएगा है ना और इनकी प्रेमिका का नाम था सुजान है ना और सुजान के प्रेम में अपनी लताएं फैला रहे थे तो इसक लता सुजान के इसक में लताएं फैला रहे थे कौन यानि D नमर आपका बिल्कु सही हो जाएगा अंगला है दोस्तो सुधा निधी की रचनाकार कौन है अब चार बिकल्प में दो सिकेंड आपको दिये जाते हैं सुधा निधी सुधा मतलब होता है दोस्तो अमरत है ना और अमरत की निधी जैसा समझते हैं अगर बच्चों मचते हैं बच्चे अगर तोस्त मिल जाए तो तोस्त कभी ठीक है तोस्त कभी हो जाएंगे इस प्रकार से सुधा निधी की रचनाकार कौन है तोस्त कभी है अंगला है दोस्तो नौरस तरंग की रचनाकार कौन है नौरस आपको पता है दोस्तो आप बोल दे हो सर मुझसे नौरस नहीं बनते, नौरस, नस, रस हम पढ़ते हैं, कितने होते हैं, नौ होते हैं, नौ, हैना, दो मिलाके, ग्यारा हो जाते हैं, लेकिन, नौरस आप पढ़ते हो, तो नौरस में, अगर आपको पिर्बीन होना है, पिर्बीन होना है, तो क्या है, यहाँ पर पिर्बीन, अब बिल्कुँ सही हो जाएगा ठीक है आप भी नौरस में पिरवीन हो तो बेनी पिरवीन नौरस तरंग की रचनाकार बेनी पिरवीन इस परकार से याद रखेंगे सुजान चरित की रचनाकार कौन है दोस्तों याद रख लिए न यह सुजान घंणनंद की प्रेमी क्या थ कभी क्योंकि सोजान के प्यर्म क्या गई सूजन तो सूधन और शूजन आ गई तो गुण होंगे सूधन कभी होंगे अब कभी बूल ला नहीं कि आ अपने अंगों को दरपन में देखर क्या लेते हैं लोग रस लेते हैं तो रसलीन रसलीन अंग को अंग को दरपण में देखकर रसलीन है ना अंग को दरपण में देखकर रसलीन चित्र को देखो और उत्तर बताओ अंग को दरपण में देखकर रसलीन यानि सा नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला है काब कल्पद्रों की रचनाका कौन है दोस्तों काब कल्प द्रोम हमने कवित रतना कर परी थी कि हमारी सेना जो है वो रतन है और दोस्तों आपको पता होगा कि जो सेना होती है वो ब्रक्चों की ओट लेकर के बच बच के दुस्मनों पर क्या करती है बार करती है तो काईपर ओट लेकर के कल्प ब्रक्च आ आपने सुना होगा एक कल्प ब्रक्ष नाम सुना होगा कल्प, कल्प आया है तो कल्प एक ब्रक्ष होता है और ब्रक्ष की ओट ले लेकर के हैना हमारी सेना क्या करती है दुस्मनों पर बार करती है तो कौन करती है सेना तो काब कल्प द्रूम कल्प, अब कल्प याद रख ल ठीक है दोस्तों अब आपको बताना है कौन सी ट्रिक सबसे अच्छी लगी है कमेंट में जरूर आपको बताना है जितने लोग भी देख रहे हैं ठीक है और साथ यह चेलेंज प्रसने आपका कि इसके नामा की रचनाकार कौन है हमने पड़ा था इसक लता अब इसके नामा की रचनाकार आपको बताना है, हैना कमेंट में आपको लिखना है कि सर इसके नामा की रचनाकार A है, ठीक है, आप लिखेंगे और ये चार कभी दिये हैं, इनकी अगर रचनाएं आपको याद आती हैं ठीक है यह आपको WhatsApp ग्रोप है इस WhatsApp नमबर पर आप मैसेज करेंगे आपको ग्रोप की लिंक मिल जाएगी ठीक है साथ ही एक अपना Telegram ग्रोप है IAS Study टरिक यह Telegram ग्रोप है तो आप यह Telegram ग्रोप से जोड़ सकते हो ठीक है और वीडियो को Like और इस प्रकार से Subscribe का बटन दवा कर बेल आइकन को जरूर दवाएं दोस्तों और रोज सुबह साड़े 9 वजे आपकी कक्छा होती है सुबह साड़े 9 वजे टिर्की वीडियो हिंदी साहत टिर्की वीडियो सब कुछ टिरिक से दोस्तों ठीक है तो वीडियो को Like और सेर अबस्त करें वीडियो कैसा लगा कमेंट के माद देम से बताएं आज की वीडियो के लिए वस इतना ही जै हिंद